नमश्कार, संगीतर्स किचिन में आपका स्वागत है जैसा आप देख रहे हैं मेरे पास है ये तीन मेजिकल इंग्रीडियंट्स ये है सौफ मोटी वाली सौफ आप देख सकते हैं और बराबर की कॉंटिटी में मैंने लिया है ये जीरा और एक बोल भर के मैंने लिये हैं ट्राइ कड़ी पते और हम बनाने जा रहे हैं वेट लॉ लोस्ट करोंगी इतनी बड़ी है ये ट्रिंक और आपके घर में हर चीज अवेलेबल तो आपको वेट लॉस के लिए मेहंगी दवाओं की जरुवत नहीं पड़ेगी आप बस सिंपल मेथड से अपना वेट लॉस प्रोसेस कर सकते हैं ये देखे जीरे को कोई चीज डालके नहीं भूनना हमें केवल इसको ड्राइब होना है अब आप देख सकते हलका साथ भूह निकलना शुरू हो गया इसका मतलब ये हमारा जीरे बिल्कुल अच्छे से रोस्ट हो गया हमें जीरे को काला नहीं करना बस इसमें खुश भूवाने तक इसको रोस्ट करना है और वैसे भी आप तो जीरा सॉंफ अपनी डेली डाइट में लेते ही हैं मगर इस प्रकार लेने से बहुत फाइडा होगा और अब मैं इस पैन में सॉंफ टाल रही हूं मूटी सॉंफ हमें लेनी है पतली सॉंफ मत लीजे ये मूटी सॉंफ भी हम थोड़ा सब भूनेंगे बहुत इलाजवा पनीगी ये वेट लॉस प्रिंग और आप एक पर ट्राइ करिए जरूर से आपको पसंद आएगी अब ये दू चीजें हमें रोस्ट करनी हैं कड़ी पत्ता हम रोस्ट नहीं करेंगे आप देख सकते हैं कड़ी पत्ता बिलकुल ड्राइ है एक दम खाके रखते हैं तो ये देखें मेरी सौफ भी बढ़िया हो गई है जैसे ये कड़क की अवास आने इसमें शुरू होती है इसकी ब्राउनिंग शुरू हो आपके इसको करिए बन क्योंकि हमें इसको जलाना नहीं है सिर्फ फल का सा रोस्ट करना है तो ये देखें हो गई पढ़िया और इसको भी मैं इस पेन के अंदर खानी करूंगी बहुती बढ़िया खुश्पू आ रही है आपको पता है जीरे की भी खुश्पू बढ़िया हो तो ये ड्रिंक हमारी लाजवा बनने वाली है और देखिए पैन है गरम तो पैन के अंदर में एक नटके इसको एसे ही डाल गए तो इससे क्या होगा यह जो भी इसमें थोड़ी सी भी नमी होगी वो नमी दूर हो जाएगी इस तना से एक बार करके मैं यह भी यहां पर खाली कर रही है और यह मैंने पीक मग में गरम पानी लिया है मैं आपको ड्रिंक बना के दिखाऊंगी अब हमें क्या करना है यह तीनों इंग्रीडियंट्स को लेकर के इसको हम पीसेंगे ड्राइ इसको हम ग्रैंट करेंगे देखें मैं डाल रही हूँ इसमें बुना हुआ जीरा और साथ मैं डालूँगी पड़ीटा और मैं डालूँगी सौंगा अब हमें क्या करना है यह तीनों चीजों को अच्छे से पीस लेना है अब देखें यह पाउडर मेरा पिसके हो गया तयार तो इसको मैं खोड़नों मी अब देख सकते हैं बिलकुल बढ़िया यह पाउडर कितना प्यारा हुआ है तयार तो चली इसको मैं बोल में खाली कर लेती हूँ अब आप देखें यह मैजिकल पाउडर हो गया तयार वेट लॉस और अब मैं क्या करूंगी यह मेरे पास पिलकुल लुक्वाम बॉटर है इसको मैं इस प्रकार से ग्लास में लूँगी और हम आधा चमच के लगभग इसमें डाल देंगे रख लीजे ताकि आपको बार बार बनाना नहीं पड़े आप सुवेरे उठते ही यह करम पानी के साथ लीजिए साथ में आप डाल सकते हैं इसके अंदर नीबू और अगर आपको और टेस्ट चाहिए तो आप शहेद का भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन अगर आप डैप्टिक हैं तो शहेद बिलकुल यूज़ ना करिए इस तनहा से यह बना के आप 15 दिन के लिए यह पाउड़ा को रख ला जवाब यह बनके होगा तो बस देखिए मैं इस सरहां से स्कुयर टाइट कंटेनर में बंद कर दूँगी और मेरी यह मैजिकल ट्रिंग होगी तहीं है ना ला जवाब तो बस अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा नीबू आप चाहें तो इसके अंदर आप ब्लेक सॉल्ट भी डाज सकते हैं यह देखिए और सॉल्ट फ्री अगर आप लेंगे तो यह ज़्यादा एफेक्टिव होगा इसलिए मैं इसके अंदर काले नमक का इस्तमाल नहीं कर रही है तो बस यह मेरा फ्रेश लेमन चला गया है इसके अंदर मैं एक बार इसको स्टर कर दू तो यह जाओ है तो यह क्ँछ आपन का टूंगी खंगान की ठापन सॉट सवा है कि अ कि अ